ये SSC-CGL का क्वेश्चन है, Algebra से रिलेटेड, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। पहले आप वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए, उसके बाद ही इसका सॉल्यूशन देखिए। इसमें हमारे पास गिवन इंफॉर्मेशन क्या है, x square minus five x plus one is equal to zero, ये दिया गया है हमें। और हमसे पूछा क्या जा रहा है, हमसे पूछा जा रहा है x to the power six plus x to the power four plus x square plus one divided by five x cube, इसका वैल्यू हमसे पूछा जा रहा है। तो हम क्या करेंगे, जो गिवन इंफॉर्मेशन है उसको भी मॉडिफाइड फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे इससे हमने ये लिख लिया कि x square plus वन का वैल्यू फाइव एक्स दिया हुआ है, ये minus five x right side में जाके प्लस फाइव एक्स हो गया। वैसे इसको भी बहुत अलग-अलग तरीके से लिख सकते हैं, तो वो हम रिक्वायरमेंट के हिसाब से देखेंगे कि यहाँ पर हमें किस चीज़ की ज़रूरत है और उसके फॉर्म में हम उसको कन्वर्ट करेंगे। अब जो हमसे पूछा जा रहा है, इसमें अगर हम यहाँ पर देखते हैं कि x to the power six है और यहाँ x to the power four है, तो इसमें से हमने x to the power four common ले लिया, तो x to the power six के जगह पे बच गया x to the power two और x to the power four के जगह पर बच गया वन। वैसे ही इसमें से हमने क्या किया, वन को कॉमन लिखा तो ये x square plus वन हो गया, क्योंकि वन और x square plus one को मल्टीप्लाई करने से वही चीज़ हो जाएगा, और डिनोमिनेटर में हमारा फाइव एक्स क्यूब है ही। अब न्यूमरेटर में क्या हो गया कि एक bracket x square plus one हो गया, ये कॉमन हो गया क्योंकि यहाँ भी है और यहाँ भी है, और दूसरा ब्रैकेट बन गया x to the power four plus one divided by five x cube. अब आप देखिए x square plus वन का वैल्यू तो यहाँ पर पता है फाइव एक्स, तो उसको हमने पुट कर दिया five x x to the power four plus one divided by five x cube. Five और फाइव कैंसिल हो गया, एक्स से जब एक्स क्यूब को आप कैंसिल करेंगे तो एक्स स्क्वायर बच जाएगा। अब हमने क्या किया, यहाँ न्यूमरेटर में है x to the power four plus one divided by x square, इसको एक बार और सिंप्लीफाई करते हैं, x to the power four by x square फिर plus one by x square, मतलब एक्स स्क्वायर को हमने अलग अलग कर दिया x to the power four के साथ भी और वन के साथ भी। अब यहाँ से क्या आ जाएगा, न्यूमरेटर में एक्स स्क्वायर, तो x square plus one by x square. अब हम देखते हैं कि हमारा जो गिवन इंफॉर्मेशन है उसके हेल्प से क्या हम x square plus one by x square easily find out कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। हम क्या करेंगे कि x square plus one is equal to five x जो हमारा गिवन इंफॉर्मेशन है, इसमें से हमने ये x को लेफ्ट साइड में ले आया, तो x square by x plus one by x is equal to five. ये क्या हो गया, x plus one by x is equal to five. तो जब इसी का आप स्क्वायरिंग कर दीजिए, x plus one by x का होल स्क्वायर, तो राइट साइड में फाइव स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, और यहाँ a plus B का होल स्क्वायर क्या फॉर्मूला आता है, a square plus two into a into b plus b square.
is equal to twenty five. अब आप यहाँ देखिए कि लेफ्ट साइड में एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे वन बाई एक्स स्क्वायर है, ये एक्स ये एक्स कैंसिल हो गया तो यहाँ पे टू बचा हुआ है, उस टू को राइट साइड में लेकर चले जाइए तो twenty five minus two twenty three आ गया, मतलब x square plus one by x square का वैल्यू ट्वेंटी थ्री, और हमें यहाँ पर यही तो चाहिए तो इसका वैल्यू ट्वेंटी थ्री आ गया, मतलब कि ये हमारा आंसर हो गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर थर्ड ऑप्शन हो गया ट्वेंटी थ्री। हमने किया क्या, लाइन ऑफ थिंकिंग इसका क्या था कि जो गिवन इंफॉर्मेशन है वो हमने लिखा और उसको भी मॉडिफाइड करके रखा कि एक्स स्क्वायर प्लस वन का वैल्यू फाइव एक्स है, ज़रूरत पड़ने पर इसी को सिंप्लीफाई करके हमने x square plus one by x square का वैल्यू भी फाइंड आउट किया। जो भी हमें यहाँ पर राइट साइड में ज़रूरत पड़ रहा था वो हम लेफ्ट साइड से जनरेट करके देख रहे थे। तो ये इस क्वेश्चन का लाइन ऑफ थिंकिंग था। वैसे और भी बहुत सारे मेथड है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ये वन ऑफ द मेथड से एक तरीका ये भी है। अगर आपको समझने में थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हो तो आप वीडियो को फिर से एक बार देखिए और कमेंट करके आप पूछ भी सकते हैं अगर कोई डाउट आपको हो तो।